चोटा कद होने के कारण नहीं मिल रही दुलहन अब तीन फिट के दानिश की शादी करवाएंगे मुखमिंत्री यूपी के इस लड़के ने लगाई अनोखी गोहार तो अच्छानक आ गया चर्चाओं में अजीम मनसूरी तो निकाह करके निकल लिये लेकिन अब नए कुआरे ने बढ़ा दी पुलस की परिशानी बोले दानिश मुझे पेंशन दिलवाओ फिर शादी करवाओ दुलहन के बिना में तड़ब तड़ब कर मर जाओंगा आपको ढ़ाई फिट के अजीम मनसूरी तो याद ही होंगे जिन्होंने अपनी शादी ना होने पर पूरे यूपी में हल्ला मचा रखा था और कुछ महीने पहले ही उन्हें अपनी दुलहन नसीब हुई थी उसके बाद से अजीम भाई तो खबरों से गायब हो गए लेकिन अवुनी के जैसे एक और महाशेत सामने आ गए हैं जिन्होंने सीधे सीम योगी को खत लिखकर अपनी शादी की गोहार लगा दी है तीन फिट लंबे दानिश ने नकेबल सीम को खत लिखा बलकि पुलिस के पास जाकर भी अपना दुखडा रोया और बताया कि छोटा कद होने के कारण उसे कोई लड़की नहीं मिल रही है पूरा मामला मुझफर नगर जिले से सामने आया है तीन फिट के दानिश अपनी शादी करवाने की फर्याद लेकर खतौली कोतवाली पहुँच गए वीस वर्ष ये दानिश की फर्याद सुनकर पुलिस कर्मी भी हैरान हो गए तो वहीं अब पुलिस कर्मियों को समझ नहीं आ रहा कि इसका समादान कैसे किया जाए तीन फिट के दानिश ने मुख्यमंत्री योगी आदितिनात के नाम एक ग्यापन भी सौपा है जिसमें उसने अपनी पेंशिन बनवाने और शादी करवाने की गोहार लगाई है रिपोर्ट्स के मुताबिक दानिश मुझफर नगर जिले के खतौली कोतवाली के ढाकन चौक का रहने बाला है और दिव्यांग है दानिश ने ग्यापन में लिखा उसका छोटा कद होने के कारण उसे कोई दुलहन नहीं मिल पा रही है कई बार उसके लिए रिष्टे आए लेकिन हर बार उसका रिष्टा तूट जाता है मैं अपने चार भाई वहनों में सबसे छोटा हूँ और धाकन चौक पर एक कपड़े की दुकान चलाता हूँ दारिश की मारे तो वो इस बार अपने वार्ड नंबर 9 से सबासदी का चुनावी लड़ना चाहते हैं इस मामले में जब जिले के आलाधिकारियों से बात की गई तो उन्होंने चुपी साथ ली चुपीयद ढ़ैएं हुआ लाड़naire यारई हुआ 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 उन्होंने चुपीर हुआ के अच्पी को आपकारियों बेरो रेपोर्ट मीडिया हल चले